की मुंगेली सियारी आपको बता दे सियम भूपेश बखेल का बड़ा बयान इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं कॉंग्रेस जिलाध्यक्ष सागर से के स्थीपे पर बोले सियम भूपेश एक आदमी के चले जाने से फर्क नहीं पड़ता इसका नुकसान उनको सहना पड़ेगा जिलाध्यक्ष हमने बनाया है पिछले बार भी भितर घात किया था उसके बाद भी कॉंग्रेस कमिटी का जिलाध्यक्ष बना कर मौका दिया जल्दी कॉंग्रेस का रिकारिया ध्यक्ष बनाएगी스럽 स्थीपे के बाद बोले सियाम भूपिश बगेल एक आदमी के चले जाने से कोई फर्क नहीं पड़ता उन्होंने कहा कि बहुत जल्ड जो कॉंग्रेस अपना कारिकार या ध्यक्ष्ष बनाएगी और इसका नुकसान जो है सागर सेंग को भुगतना पड़ेगा उन्होंने पिश्री चुनाओं में भी वितरगात किया था लेकिन उसके बावजूद पार्टी ने कहीना कुछ समझने की कोशिश की और उनको जला ध्यक्ष बनाया था लेकिन इस बार भी उन्होंने वितरगात किया है पार्टी को धुका दिया है इसका खाम्याजा सागर सें को खुद भुगतना पड़ेगा उन्होंने पिछले चुनाओं में भी भितरगात किया था और इस चुनाओं में भी उन्होंने दोका दिया है पार्टी तो कारिकारी आध्यक्ष की नियुक्ती बहुत जल करेगी लेकिन कहीं न कहीं जो पूरा राजनेतिक करियर को लेकर जो खावियासा है वो सागर से को भुगतना पड़ेगा जिलाध्यक्ष हमने बनाया इस तरह का बयान जो है सिम्भुपिश्वगिल ले दिया है खबर मुगेली से आपको बता रहा है जाएंप सिम्भुपिश्वगिल का बड़ा बयान सामनी आया उन्होंने सागर से किस तीपे को लितर कहा है किसका खामियाजा सागर से को भुगतना पड़ेगा और पिश्रे चुनाओं भी उन्होंने वितरगात किया था लेकिन पार्टी ने तब भी सागर से को तबजूदी और जिला ध्यक्ष बनाया और इस बाहर भी उन्होंने वितरगात किया है, इसका खामियाजा सागर से कुछ भुखतेंगे और पार्टी जल्द ही कारिकारी अध्यक्ष की निउक्ति करेगी एक आदमी चला जाया तो उससे कोई पार्टी खतम नहीं हो जाता उसका नुक्सान हो गा, जिला ध्यशता है, अपने बदधी बनाया है, उसको आउसर दिया है, पिहले समय भी दरगात किया, तब भी उसको मौकल दिया है आदमी के चले जाने से पार्टी को कोई फत्र नहीं पड़ता, नुक्सान सागर से को ही उठाना पड़ेगा साथ उन्होंने कहा है कि जल्धी कॉंग्रेस पारटी कारिकारी आध्यक्ष की नियुक्ती